देश में अप्रत्यक्ष रूप से बढ़ रहे कोरोना संक्रमण और ओमिक्रॉन वेरिएंट के केसों के बीच आज यानी कि सोमवार से 15 से 18 साल के बच्चों को कोरोना का टीकाकरण शुरू कर दिया गया है। Indore में आज से शुरू हुए 15 से 18 वर्ष के बच्चों का टीकाकरण युद्ध स्तर पर किया जा रहा है। इसको लेकर प्रशासन ने बड़ी तैयारी की है। वहीं जिले में कुल तीन सौ सतासी केंद्र बनाए गए हैं, जिनमें से 115 ग्रामीण और दो सौ बहत्तर शहरी केंद्र हैं। स्कूलों में बने केंद्रों में एक लाख उनचालीस हजार दो सौ पचास बच्चों का टीकाकरण होगा, जिसका जायजा लिया है हमारे ब्यूरो हेड भरत पाटिल ने।
लंबे वक्त के बाद आखिरकार किशोरियों को कवच देने का जो कार्य है वो शुरू हो चुका है। Indore में अगर हम बात करें महावैक्सीनेशन अभियान को लेकर के, तो आज 15 से 18 साल के बीच के जो बच्चे हैं उन्हें वैक्सीनेशन वैक्सीन किया जा रहा है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हम एक निजी स्कूल में पहुँचे हैं जहाँ पर वैक्सीनेशन अभियान की शुरुआत हो चुकी है और आज इन बच्चों को जो है वो वैक्सीनेशन करने का जो कार्य है वो किया जा रहा है। बच्चों में एक अलग से उत्साह है और ख़ास तौर पर अगर हम बात करें तो तीन सौ सतासी के करीब जो है आज वैक्सीनेशन केंद्र बनाए गए हैं और इन वैक्सीनेशन केंद्रों में आज पंद्रह से अठारह साल के बच्चों को वैक्सीनेशन किया जाएगा, जिसमें लगभग एक लाख उनचालीस हज़ार बच्चों को आज जो है वैक्सीन लगाया जाएगा। आप देख सकते हैं वैक्सीन की जो प्रक्रिया है, जब रजिस्ट्रेशन आपका स्लॉट बुक हो जाता है तो उसके बाद में जो है यहाँ पर आकर के बच्चों को वैक्सीन लगाना होता है और यहाँ पर आने के बाद वैक्सीन लगाने के बाद कुछ देर जो समय है उन्हें यहाँ पर रेस्ट आराम करना पड़ता। अभिभावक भी हैं पर हमारे, उनमें भी क्या चिंताएं थी जब आपको लगा पता चला कि बच्चों का वैक्सीन लगना था तो किसी तरह का मन में भय या डर था? कैसे आपने बच्चे को मोटिवेट किया है? बच्चे में कोई डर?
नहीं सर, ऐसा किसी भी प्रकार का नहीं, क्योंकि उन्होंने देखा हुआ है कि माँ बाप को भी वैक्सीन लग चुका है और पूरी तरह से सेफ है, तो उस हिसाब से उनको तो और बल्कि एक्साइटमेंट था कि हमें जितनी जल्दी वैक्सीन लगे उतना अच्छा।
तो बच्चों में एक्साइटमेंट है। हमारे साथ स्कूल से जुड़े स्टाफ के मेंबर भी हैं। सर, कैसे देख रहे हैं, कैसी जब वैक्सीनेशन आज कितने यहाँ पर होने वाले हैं?
सर वैक्सीनेशन शासन ने बहुत अच्छा करा जो 15 से 18 साल तक परीक्षा के पूर्व ही कर दिया, क्योंकि दो साल से हमेशा मार्च के टाइम ये कोरोना का बहुत तेज़ी से फैल रहा था। इस बार बच्चों की मानसिकता ये थी कि परीक्षा हो पाएगी नहीं हो पाएगी, पर वैक्सीन होने के बाद उनको कॉन्फिडेंस आ गया, उनकी जो पढ़ाई कर रहे हैं वो उससे अच्छे नंबर, कम नंबर, एवरेज जो नंबर पिछले सब दो साल से आ रहे थे, एवरेज नंबर नहीं आएंगे तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वो फेस कर पाएंगे।
सर, एक बड़ी चिंता थी कि स्कूलों में अब ये लगेगा तो अभिभावकों में कहीं कुछ ऐसा डर था या बच्चों में आपने किसी पेरेंट्स से बात की हो, बच्चों को समझाई दी गई हो?
सर सर जो पेरेंट्स रहते स्कूल पे उनको बहुत ज़्यादा विश्वास रहता है। वो चार साल के बच्चे से लेके बारह सोलह सत्रह अठारह साल तक के बच्चों को स्कूल के मैडम सर के ऊपर ही निर्भर करके छोड़ के जाते हैं। जब हमने उनको गाइडेंस करा, कुछ कुछ ही मतलब एक परसेंट या दो परसेंट पालक होंगे जिन्होंने आके पूछा कि वैक्सीन कैसे लगेगा, कौन आएगा, क्या सुविधा होगी। जब उनको बोला कि स्वास्थ्य विभाग के लोग आएंगे, स्वास्थ्य विभाग वाले ही लगाएंगे, स्कूल को केवल मैनेज करना है, बच्चों को उनको देना है वैक्सीन लगाने के लिए, वो कमरे उपलब्ध कराना, बाकी सब जिस प्रकार आप लोगों को लगे, जिस तरह माता पिता को लगे उसी तरह लगेगा, तो उनको पूरा कॉन्फिडेंस।
आज आज कितने बच्चों का वैक्सीन लगने वाला?
सर आज हमारे यहाँ उपस्थिति जितने बच्चे जो अल्टरनेटिव क्लास लगने रहते आज पूरे बच्चे आने को तैयार है। तो कुछ को हमने बारह बजे बाद का बोला है, किसी को ग्यारह बजे बाद का बोला है, तो आज लगभग तीन सौ से चार सौ के बीच में लगेगी, वो कल फिर लगेगी और तीन सौ करीब।
तो वाकई 300 से 400 बच्चों को वैक्सीनेशन एक साथ होगा। और अगर जो लक्ष्य की अगर हम बात कर रहे हैं, लगभग एक लाख उनचालीस हज़ार का जो लक्ष्य आज का बच्चों को वैक्सीनेशन का लिया है उसको पूर्ण करना है और उसी के लिए केंद्र खोले गए हैं। बच्चे भी मौजूद हैं, इन सभी बच्चों ने जो है वैक्सीन लगा ली है और अब ये यहाँ पर रेस्ट कर रहे हैं थोड़ी देर। बच्चों से जानेंगे कि उनमें कितना उत्साह है वैक्सीनेशन को लेकर के और क्या उनके मन में था और किस तरह के क्या था मन में अगर हम बात करें वैक्सीन को लेकर के।
मतलब डर था थोड़ा सा पर सर ने समझाया बाद में तो निकल गया डर।
अब आप अब अब तो वैक्सीन भी लगवा ली आपने, आपकी एग्ज़ाम भी है बोर्ड की, कैसे कहेंगे?
बस वैक्सीन लगवा लिए एग्ज़ाम देना है।
तो वैक्सीन लगवा ली, एग्ज़ाम देना है। आप आप क्या कहेंगे वैक्सीनेशन को लेकर के क्या था मन में, और अब क्योंकि वैक्सीन आप वैक्सीनेशन आपने लगवा लिया है, फर्स्ट डोज आपको लग चुका है।
वैक्सीनेशन के पहले यही डर था कि कहीं हम इन्फेक्ट नहीं हो जाए और कई तरह की रिस्क था बाहर जाने में भी। अब ये है कि हम वैक्सीनेटेड है तो कई चीज़ें मीन्स हम भी सेफ़ हो चुके हैं। हाँ ये बात है, हमें प्रिकॉशंस अभी भी लेना है, बट हम सेफ़ हो चुके हैं because हमारे अंदर बॉडी में इम्यूनिटी बूस्टअप हो चुकी है इसलिए।
तो वाकई ही बच्चों में जो भय था या डर था या फिर मन में जो भी विचार उनके उमड़ रहे थे, लेकिन वैक्सीनेशन लगाने को लेकर के जो उत्साह था वो देखने को मिल सकता है। आपने वैक्सीन लगवा दिया, अब क्या लग रहा है?
अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है।
और हाँ, और ये भी है कि एग्ज़ाम पास में आ रही है, उससे पहले ही ऐसा हो गया तो अच्छा है। हमको भी एक रहेगा कि पहले वैक्सीन लग गई, अब ज़्यादा चिंता की बात नहीं, तब भी हमें पालना चाहिए कोरोना गाइडलाइंस का पालन भी करना है साथ में।
जो लोग नहीं लगवाएंगे वैक्सीन उनके लिए क्या कहोगे?
उनको भी लगवाना चाहिए क्योंकि ये हमारे हेल्थ को मतलब अच्छा है हमारे लिए। अगर हमको बाई चांस कोरोना हो भी जाता है तो ये हमारे लिए अच्छा है कि और हमें प्रोटेक्शन मिले इससे साथ ही और हम जल्दी रिकवर हो पाएँ। बस अभी लगा है।
तो वाकई जो हम बात करते हैं आखिरकार जागरूकता की और जागरूकता के साथ साथ बच्चों को लेकर के, तो ये आप बच्चों के मुंह से ही सुन चुके हैं, बच्चों ने ही कहा है कि वैक्सीन लगाना काफ़ी ज़रूरी था और क्योंकि हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और इसके कितने अच्छे परिणाम हैं बच्चे जानते हैं। ये आज के युग के बच्चे हैं और बच्चों में जो उत्साह था वैक्सीनेशन को वो देख सकते हैं कि आज जो है पूरे Indore में जिस तरह का लक्ष्य है वो कहीं ना कहीं पूरा होगा, क्योंकि Indore जो कहता है वो करता है, क्योंकि Indore के रहवासी और Indore के प्रशासनिक अधिकारी और जनप्रतिनिधि मिलके जिस लक्ष्य को ठानते हैं वो कर दिखाते हैं, चाहे वो देश में स्वच्छता में नंबर वन हो या महावैक्सीनेशन में। Indore किशोरी बच्चों को जिस आज कवच किशोरी बच्चों को आज किया जा रहा है, जो वैक्सीनेशन किया जा रहा है, उसमें भी एक कारगर एक अलग मुकाम ये साफ जाहिर कर रहा है। कैमरा पर्सन नरेंद्र गोस्वामी के साथ भारत पाटिल, ACN Bharat, Indore.